नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ में shravan_chauhan और आप मुझे लगातार इस प्लेटफॉर्म पे देखते चले आए हैं और हम लगातार देश के जो अहम मुद्दे हैं उस पे चर्चा करते हैं। आप लोग मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करते हैं, शेयर करते हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आपका सदैव आभारी रहूँगा। आज जो टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो देश में इस टॉपिक पे चर्चा होना चाहिए। बड़े-बड़े मीडिया संस्थानों को भी इस बारे में चर्चा करना चाहिए, लेकिन बड़े-बड़े मीडिया संस्थान जो बिके हुए हैं, जिन्हें दलाल मीडिया कहते हैं और जिन्हें चटुकारता करने की आदत है, वो इस पर चर्चा बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये अहम मुद्दे हैं और इससे सरकार भी गिर सकती है, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकारें हों, सभी गिर सकती हैं अगर इन मुद्दों पे चर्चा हो तब। क्योंकि जो हम टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो टॉपिक है आज हिंदू और मुस्लिम का। आप देख रहे होंगे पूरे देश में hindu mushlim की जो भावना है उसको गलत तरीके से प्रसारित किया जा रहा है और hindu mushlim की आग में पूरे देश को ढकेला जा रहा है। आप अभी हाल ही में देखे होंगे jahangirpuri में बहुत ज़्यादा जो है हिंसा हुई, इसमें बहुत सी बातें सामने आई, लेकिन ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं इसमें कुछ लोग इस वीडियो को भले ही ना पसंद करें, लेकिन इन मुद्दों पे बात करना बहुत ज़रूरी है। भले ही कुछ लोग हमें ये बात कहें कि ये जो है मुसलमानों के सपोर्टर हैं और ये हिंदू विरोधी हैं, ये हिंदू नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं ये बात ऑन कैमरा कहने को तैयार हूँ। आप देखते होंगे कि जो पूरा देश है वो hindu mushlim की आग में झुलस रहा है। मैं झुलस रहा हूँ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप देख रहे होंगे कि जो अभी हमने कुछ जगहों पे सर्वे किया, कुछ लोगों से बातचीत किया, तो बहुत से ऐसे जो नवयुवक हैं और जो अभी किशोरावस्था में हैं वो भी जो है hindu mushlim की बात करने लगे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जिस देश में hindu mushlim सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई की भावना से काम करने करने को तैयार रहते हो, आज वो हिंदू और मुस्लिम की बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इनके पीछे कोई मास्टरमाइंड है, कोई अच्छा डायरेक्टर है जो इनसे एक्टिंग कराने को तैयार है और वो जो लोग इस नाटक में पात्र हैं वो इस बारे में जान भी नहीं रहे हैं कि आखिर सही क्या है। भले ही वो जान रहे हो लेकिन वो करने को तैयार हैं। उनको लगता है कि हिंदू खतरे में है और हिंदू धर्म खतरे में है, लेकिन मैं साफ कर देना चाहता हूं कि ना हिंदू खतरे में है और ना मुसलमान खतरे में है, ना हिंदू धर्म खतरे में है, ना मुसलमान धर्म खतरे में है। आप देखते रहे होंगे कि बहुत से जो हमारे महापुरुष हैं जो मुस्लिम समुदाय से संबंध रखते थे, वो जो है आप देखते रहे होंगे कि देश जब स्वतंत्र होने वाला था उससे पहले भी वो तमाम तरीके के संघर्ष कर चुके हैं और तमाम तरीके के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी जो आज भी देश को आज़ाद कराने के समय जो है अपना बलिदान दिया और उनके जो बच्चे हैं वो आज भी जो है परिवार के जो लोग हैं वो आज भी जो है सरकार के द्वारा उन्हें सहायता राशि मिलती है। तो ये आप समझ सकते हैं। अब हम बात करते हैं jahangirpuri की, यानी जो दिल्ली में हिंसा हुई, वहाँ पर आप देखते रहे होंगे कि जो परिवार हैं उनके साथ गलत हो रहा है। फिलहाल सबसे पहले आप देखिए कि जो दिल्ली पुलिस है और जो वहाँ का शासन प्रशासन है उसने क्या किया कि एक परिवार का आप देखिए कि जीना बाहर निकला हुआ था और उसको ही हटा दिया। आप बताइए, बच्चे भी हैं इसमें छोटे-छोटे और जो परिवार के लोग हैं वो भी हैं, लेकिन वो अब कैसे निकले, पहले वीडियो देखिए। तो आपने ये पूरी वीडियो देख ली है। अब हम आपको एक ऐसी वीडियो दिखाते हैं जो hindu mushlim एकता की एक मिसाल है। और आप देखिए कि जब मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ में गलत हो रहा था तब जो है ये हिंदू परिवार जो वहीं jahangirpuri के रहने वाले हैं वो क्या कह रहे हैं। सबसे पहले द लल्लन टॉप से बातचीत करते हुए वहाँ के एक हिंदू भाई ने अपनी बात रखी है, तो आइए आपको दिखाते हैं।
ऐसा।
अरे दस साल से तो हम पंद्रह साल से तो हमारी दोस्ती है। मैं हिंदू हूँ या मोमडन है, हम भाई की तरह रहते हैं हम दोनों। कोई भी मदद होती है, मेरे को कोई दिक्कत होती है तो ये खड़ा होता है, इसको कोई दिक्कत होती है तो मैं खड़ा होता हूँ, हम दोनों साथ ही रहते हैं हमेशा।
क्या नाम है आपका?
अंशु नाम है मेरा, भाई का नाम शोएब है मेरे भाई का। हम दोनों साथ ही रहते हैं, कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है हम दोनों एक दूसरे की हेल्प में रहते हैं। लेकिन आज पता नहीं है कैसा कर रखा है आरएसएस वालों ने, हमारा सब पूरा बर्बाद ही करके रख दिया हमें, तो पूरा नुकसान इतना कर दिया, पूछो मत। कोई नोटिस नहीं, कोई कुछ नहीं, ऐसे थोड़ी ना होता है।
गरीब कमा के खा नहीं सकता।
तो दोस्तों आपने ये बात पूरी सुनी कि एक हिंदू भाई एक मुस्लिम भाई सामने खड़े हुए हैं और उन्हीं का पक्ष लेते हुए क्या कह रहे हैं द लल्लन टॉप से। फिलहाल अब आपको हम एक ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं जो हमारे ख्याल से फ्रीलांसर जर्नलिस्ट थे जो उन्होंने ये खबर कवरेज की और दिखाने की कोशिश की है। तो ये वीडियो आप देखिए और इस वीडियो का जो क्रेडिट है वो उन्हीं को जाएगा। तो ये वीडियो आप देखिए।
ये है एमसीडी के काम करने का तरीका। आप देखिए, यहाँ एमसीडी को अवैध कुछ नहीं मिला तो एमसीडी ने इनके घर की सीढ़ी ही तोड़ डाली। अब एमसीडी बताए या सरकार बताए कि ये लोग इस घर से कैसे नीचे उतरेंगे। ये सड़क है, सड़क के नीचे सीढ़ी तोड़ दी गई। ये नाला है, नाले के ऊपर का कवर हटा दिया गया और ये मकान है, दरवाजे के बाहर देखिए आप लोग, सीढ़ी हटा दी गई है।
बच्चे भी है घर में?
और अब सरकार बता।
कितने बच्चे हैं?
तो दोस्तों आप ये वीडियो अब देख चुके हैं और अब आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि कहाँ हिंदू खतरे में है, कहाँ मुसलमान खतरे में है। ना हिंदू खतरे में है ना मुसलमान खतरे में है, सिर्फ और सिर्फ राजनीति खतरे में है। क्योंकि hindu mushlim अगर नहीं करे तो उनकी जो राजनीति की दुकान है वो अब बंद हो जाएगी, ये ऐसा लगता है। लेकिन आप देख रहे होंगे कि कई जगहों पे भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो बन चुकी है, लेकिन दिल्ली में क्यों नहीं बन रही है? तो इसलिए मेरे ख्याल से हो सकता है, ये भी हो सकता है कि दिल्ली में भी जो शिक्षित वर्ग है उनके दिमाग में भी जो जो है hindu mushlim की भावना पैदा करके अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम कर रहे हैं, हो सकता है इसलिए दंगा हो। फिलहाल जो अरविंद केजरीवाल की जो मीडिया सेल है उसने जो मुख्य आरोपी है इस हिंसा में, वो जब गिरफ्तार हुआ तो उसको लेकर उन्होंने खुलासा किया, उन्होंने बताया कि देखिए बीजेपी का एजेंट है। तो ये आप समझ सकते हैं। फिलहाल आपको हम एक चीज़ और दिखाते हैं कि एक महिला है उसी क्षेत्र की, जहांगीरपुरी की, तो वो महिला क्या कह रही है, ये आप वीडियो सबसे पहले देखिए। वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही ज़रूरी है।
मंदिर में जाके परेशान किया कभी किसी को? आज तक नहीं देखा मैंने। यहाँ के लोग बिल्कुल आराम से रहते हैं, बिल्कुल कभी किसी को परेशान नहीं करना। इतने टाइम से मैं यहाँ पर रह रही हूँ, कभी मैंने किसी चीज़ में नहीं देखा, अकेले हिंदू मैं यहाँ पर हूँ। फिर कभी लगा यहाँ पर? कभी मेरे को नहीं लगा ऐसा, लेकिन इन लोगों को बहुत परेशान किया जा रहा है। और दंगे जो हुए हैं वहां से हुए हैं, बजरंग दल वालों के हाथ में सारे के सारे चक्कू छुरे गन वगैरह जो भी थी, तलवारें थी, उनके हाथ में थी। ये लोग नहीं हटते थे, लेकिन जब इन पे वार हो रहा तो अपना बचाव तो करेंगे ये। जब वहां के लोग इन पे बचाव उल्टा सीधा बोल रहे हैं, कमेंट्स पास कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं तो बचाव करेंगे। लेकिन वही और यहाँ के लोग उठा के ले जा रहे हैं, तो मतलब क्या है ये? ये गंदी राजनीति जो भी है, अपना भाईचारा, कुछ लोग हैं इसमें जो भाईचारा आपस में खराब करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो दोस्तों आपने इस महिला की भी बात सुनी। अब आप ये पूरी वीडियो देख चुके हैं अगर, तो आप ये अनुमान लगाइए कि कहाँ पे हिंदू खतरे में है, कहाँ पे मुसलमान खतरे में है। आपको क्या लगता है कि जो पूरा देश है वो सोने की चिड़िया अभी तक कहा जा रहा था, लेकिन अब क्या लग रहा है कि जो हिंदू और मुस्लिम है वो पूरे तरीके से समाज में फैलाया जा रहा है और जो hindu mushlim का जो वातावरण है वो अब दूषित होता चला जा रहा है। आप देख रहे होंगे कि जो हिंदू हैं और जो मुसलमान हैं उनमें भी ये बातें सामने आने लगी हैं। इससे कहीं ना कहीं देश का ही नुकसान होगा और जो पूरे विश्व में हमारे प्यारे से भारत देश के बारे में लोग तरह तरह की अच्छी भावनाएं, hindu mushlim सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई की अवधारणा से सभी लोग जान रहे थे, तो इस पर कहीं ना कहीं ठेस पहुंचेगी। फिलहाल आप लोग अगर ये वीडियो देखे हैं तो आप लोगों से बस एक ही हाथ हाथ जोड़कर निवेदन है कि आप लोग कभी भी hindu mushlim में ना पड़े और अगर ऐसा कोई कहता है तो उनको आप एक शिक्षित और जागरूक व्यक्ति होने के नाते आप उनको समझाइए कि ये hindu mushlim कुछ नहीं है, ये केवल राजनीति करने का एक तरीका है और ये एक राजनीति करने का एक मुद्दा है जो आप देख रहे होंगे, तो उनको भी समझाइए। फिलहाल ये वीडियो अगर आप देख चुके हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य भाई बहनों के पास में ये वीडियो पहुंचे और वो भी देख सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हूं आपके साथ में श्रवण चौहान। जय हिंद, जय भारत।